शनी देव के सुभाव के बारे में तो आप सभी लोग जानते ही होंगे इनका सुभाव बहुत गुच्से वाला है और इनको नियाधीश भी कहा जाता है शनी देव ब्यक्ति के कर्म के अनुसार ही उनको फल भी देते हैं अगर किसी मनुस्य के उपर शनी देव के क्रिपा हो जाती है तो उसकी सभी समस्या दूर हो जाती है और वो अपना जीवन खुशी से बिताते हैं और उस इनसान को सभी सुख सुभिधाएं भी मिलती हैं वहीं आज हम आपको बताने जा रहे हैं उन तीन राशियों के नाम जिनके किस्मत 12 मई के बाद बदलने वाली है तो आईए बताते हैं कि कौन-कौन हैं वो खुश नसीब राशियां जिन पर शनी देव महरबान होने वाले हैं पहला मिथुन राशी मिथुन राशी के जातकों के उपर शनी देव के विशेश किरपा होने वाली है आपको अपने सभी कारियों में सफलता प्राप्थ होगी आपकी आर्थिक समस्या दूर होगी साथी अचानक से धन प्राप्थ कहोने के योग हैं नोकरी पेशा को धन लाप होने के योग हैं 12 मई के बाद से आपका समय बहुत ज्यादा अच्छा होने वाला है दूसरा सिंग रासी सिंग रासी के जातकों पर शनी देव बहुत ज्यादा प्रसन नजर आ रहे हैं आपको भारी मात्रा में लाव प्राप्त होने वाला है आपके सभी रुके हुए काम पूरे होंगे अचानक से धनलाव होने के योग हैं परिवार में खुशी का माहौल बना रहेगा 12 माई के बाद से आपके अच्छे दिनों की शुरुवात होने वाली है तीसरा कुम्बराशी कुम्बराशी के जातकों को सनी देव की विशेश किरपा बनती हुई नजर आ रही है 12 माई के बाद से आपको बहुत ज्यादा धनलाब होने वाला है आपको अपने स्वास्त का थोड़ा ध्यान देना होगा आपको अपने हर कारियों में सफलता प्राप्थ होगी परिवार का पूरा साथ मिलेगा जीवन साथी के साथ समय अच्छा भीतेगा एक्स नाइन स्पिरिच्वल की रिपोर्ट